Hello friends, welcome back to my YouTube channel live life with Rachna. तो कैसा रहा आपका नया साल? आशा करती हूँ अच्छा ही रहा होगा और मेरा भी अच्छा रहा। तो मैं कुछ खास ज़्यादा कुछ भी नहीं करती हूँ, बस ऐसे ही घर में ही रहते हैं, कुछ अच्छा बना लेते हैं, खा लेते हैं। वैसे ये जो ब्लॉग अभी आप देख रहे हैं ये थर्टी फर्स्ट का है, तो जो फर्स्ट का होगा, फर्स्ट जैन का, वो कल आएगा। तो बस वैसे ही घर में जो रूटीन काम होते हैं वही सब चल रहा है। सुबह की देखिए चाय बन रही है अभी यहाँ पर, और बस आशा यही है कि अच्छा गुजरे 2024, सभी की जीवन में खुशियाँ लाए। तो यहाँ देखिए चाय बन गई थी, बिल्कुल तैयार है चाय। तो छान लेती हूँ और इसमें मैं गुड़ का पाउडर मिला लूँगी। तो अभी ना आजकल तो मुझे लगता है बहुत लोग गुड़ का पाउडर यूज़ करने लगे हैं, वाइट वाली शुगर काफ़ी लोग अवॉइड करते हैं अभी। तो वैसे तो गुड़ भी बहुत ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, मीठा कम ही खाना चाहिए, पर बिना उसके भी अच्छे नहीं लगती है चाय, एकदम से नहीं छूटता है कुछ भी, धीरे धीरे ही कम कर सकते हैं। और बस अभी मैंने यहाँ चाय रख दी थी, इसके बाद वही बालकनी में जाती हूँ। तो अभी देखिए थोड़ा सा बादल जैसा है मौसम, अजीब सा ही हो रहा है, ना तो खुला हुआ है पूरी तरह और ना ही अभी कुछ समझ में आ रहा बारिश का, पर बादल है, प्रिडिक्शन भी है। तो क्या होता है आगे आ, देखते हैं। और ये आ गया था कौवा यहाँ पर, तो इसको मैंने रख दी थी रोटी, तो ले गया है। और बस कौवे चिड़िए तो यहाँ चिड़िया दिन भर आते रहते हैं, गिलहरी भी। तो यहाँ वैसे ना आ, मेरी सोसाइटी में तोते भी बहुत हैं, पर मैंने देखा है तोता अभी तक एक भी नहीं आया। मैं उस दिन का इंतज़ार कर रही हूँ कि तोता कब आए यहाँ। रखती हूँ, या तो उनकी नज़र नहीं पड़ी है या क्या बात है नहीं मालूम, पर हैं तो बहुत यहाँ पर सोसाइटी में, पेड़ों पर दिखते हैं। तो चलिए देखिए अब आगे दिन की शुरुआत करते हैं, क्या बन रहा है किचन में, लंच डिनर और सब breakfast में। तो मैं आगे बताती हूँ। ये है बथुआ, तो बथुआ मैंने निकाल लिया है, जिसको मैंने साफ़ करके फ्रिज में रखा था पॉलीथीन में। साफ़ का मतलब मेरा पत्ती जो वो साफ़ करके वॉश अभी मैं कर रही हूँ आपके सामने। तो इसको बहुत अच्छे से धोना होता है, तीन से चार बार, चार से पाँच बार भी धो सकते हैं, मिट्टी बहुत होती है इसमें। तो यहाँ आ, क्या बन रहा है इसका मैं breakfast में यूज़ करूँगी या लंच में आगे बताती हूँ आपको। तो ये बथुआ यहाँ मैं कट कर रही हूँ चॉपिंग बोर्ड पर रखकर, महीन महीन बिल्कुल। एक्चुअली आज ना मैं इसकी कढ़ी बनाने वाली हूँ, मतलब कि लंच की तैयारी सबसे पहले आज हो रही है, उसके बाद breakfast की होगी। तो ये कट करके मैं रख दूँगी, इसको बनाऊँगी थोड़ा देर से।
तो आपको पूरी रेसिपी मैं करूँगी यहाँ पर शेयर, देखिएगा ज़रूर, बहुत ही अच्छी बनती है कढ़ी। अब ये breakfast के लिए मैं सब्ज़ी यहाँ पर कट कर रही हूँ, तो जिसमें कि गाजर है और तब तक ना काटते काटते मेरी हाउस हेल्पर आ गई थी, तो मैं दरवाज़ा खोलने गई हूँ, क्योंकि यही टाइम होता है इसके आने का और मेरे यहाँ पे चॉपिंग करने का, तो ज़्यादातर इसी टाइम पर ये आती है।
इसको बंद कर देना, ठंडा लग रहा है।
हवा चल रही है।
हाँ एकदम अभी चलने लगी है।
तो मैं इससे बोल रही थी कि इधर ना ये बालकनी का दरवाज़ा बंद कर दो, बहुत ठंडा आ रहा है। ठंडी हवा चलने लगी थी अभी कट करते ही करते सब्ज़ी। तो कुछ तो डिस्टर्बेंस हो रहा है वेदर में आ, कुछ है ऐसा कि बारिश होने वाली है। तो देखिए यहाँ गाजर तो कट गई थी, शिमला मिर्ची मैं कट कर रही हूँ। तो मैं तो आ, ये चॉपिंग ना एंजॉय करती हूँ काफ़ी, आराम से बैठकर कट करती रहती हूँ। तो पत्ता गोभी भी थी, पत्ता गोभी थोड़ा थोड़ा सी मैं यूज़ करती हूँ जो भी बनाती हूँ। इसके बाद मैंने दो प्याज लिए थे यहाँ पर, उसको भी चॉप कर लिया है। और बस वही फिर कढ़ाई में मैंने डाला है देसी घी और उसमें डाला है सरसों के दाने, मस्टर्ड सीड्स जो होते हैं, प्याज डाली है, हरी मिर्च है और थोड़ा सा भुनने के बाद इसमें हल्दी डाली थी थोड़ी सी। तो मैं यहाँ पे आज बना रही हूँ सेवइयाँ। सेवइयाँ जो होती हैं आटे वाली सेवइयाँ हैं हमारे पास, तो हेल्दी होती है वो, मैदे वाली नहीं है। तो यहाँ सारी सब्ज़ी उसी तरह जो मैं रोज़ पकाती हूँ और बहुत ही सिंपल सा प्लेन, कोई भी मसाला बहुत ज़्यादा नहीं होता, गरम मसाला वगैरह मैं बहुत कम यूज़ करती हूँ। बस हल्दी डाला है, नमक और काली मिर्ची होती है ज़्यादातर। साथ ही यहाँ सब्ज़ी आई थी तो इसको भी मैं वॉश करके सारा रख देती हूँ एक साथ ही। जब ये सूख जाती है बिल्कुल तभी मैं इसको फ्रिज में रखती हूँ। तो ये सभी मैंने धो दी थी यहाँ पर, तब तक ये सब्ज़ी भी पककर यहाँ तैयार थी। तो साथ के साथ ही काम चलता रहता है। और ये सेवइयाँ हैं, देखिए ये भून कर रखी हुई है, मतलब कि ये मार्केट से ही रोस्टेड ही आई थी, तो इसको भूनती नहीं हूँ मैं फिर। और बस इसमें ये डालकर और ये पानी डाल दिया है, तो ये पकेगी। और ये सब्जियाँ भी धुली हुई मैं ना उधर ही ड्राइंग रूम में ही रख देती हूँ। जब ये सूख जाती है फिर मैं इसको पॉलीथिन में पैक करके फ्रिज में रख देती हूँ। तो यहाँ ये पानी निकल जाता है। और ये देखिए सेवइयाँ अभी अभी बनने में थोड़ी सी कसर है बाकी इसमें। और बस अभी ये जब ये पानी सूख जाए इसमें तो फिर ऊपर से नींबू डाल दिया है मैंने और मूंगफली ऊपर से डाल दूँगी, तो बस ये रेडी है बनकर। तो काफ़ी अच्छी लगती है, TASTY लगती है ये। ऊपर से धन धनिया जो है, हरा धनिया, वो गार्निश कर दिया था और यहाँ मैं सर्व कर रही हूँ।
तो बस ये मूंगफली डाल दी है और अभी सबको दे दिया था मैंने। अब मैं अपना लास्ट में करती हूँ breakfast, क्योंकि गरम-गरम रहता है तभी अच्छा लगता है। और जो खाने वाले हैं घर में उनको भी दे देती हूँ, गरम-गरम खा लेते हैं। तो ये देखिए कितना खिला हुआ बना है बिल्कुल, और अंदाज से ही पानी में डाल देती हूँ इसमें। पहले से बॉईल करके फिर ड्रेन करके भी जो बनती है वो भी अच्छी लगती है, पर ये जल्दी बन जाती है। और ये देखिए मैं दिखा रही हूँ पास से, यहाँ पर मैंने अपना breakfast किया। तो सुबह का ना नाश्ता अच्छा होना चाहिए हमेशा, और मैं काफ़ी हेल्दी रखने की कोशिश करती हूँ सब्जियाँ डालकर। और अब मैं आ गई हूँ फिर से किचन में, तो ये ना लंच का टाइम है। तो यहाँ पर ना मैंने दो पार्ट कर लिए हैं, दो पोर्शन में इसको बथुआ जो काटा हुआ था, तो एक की तो मैं इसमें पकौड़ी बनाऊंगी और एक को मैं ग्रेवी में डालूंगी, जो करी बनाऊंगी। तो ये जो कढ़ाई थी ना उसकी सेवइयाँ बनाई थी, उसी को मैं धो रही हूँ, क्योंकि जो हाउस हेल्पर होती है वो एक बार कर जाती है तो बीच में तो ये सब करना पड़ता है। तो वही कढ़ाई मैंने धोकर चढ़ा दी थी और यहाँ मैं बेसन डाल रही हूँ। तो इसमें बथुआ था, हरी मिर्च, बेसन और ये प्याज कट की हुई थी, थोड़ा सा जीरा है, मतलब थोड़े से ये जो बेसिक मसाले होते हैं वो सभी ऐड किए हैं, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर है। तो अभी इतना दूर रखी हुई थी मसालदानी, तो वहाँ से इधर तक लाना पड़ रहा था। और सुबह ना काम करते टाइम ये स्लैब कितना भी बड़ा हो, कितना भी बड़ा किचन हो, फिर भी ना इतना फैल जाता है। और इसमें मुझे ना बेसन थोड़ा सा कम लग रहा था, हींग भी डाली है मैंने इसमें, तो ये मिक्स कर दिया है इसको। तो इसे ना बहुत पानी नहीं डालना है इसमें, थोड़ा सी थिक रहता है इसका। और थोड़ा सा फिर मैंने डाला है क्योंकि बहुत ज़्यादा भी ग्रीन सा लग रहा था ये। और बस इसके बाद ना एक पिंच मैं इसमें सोडा भी डालती हूँ। वैसे मैं खाने में कम इस्तेमाल करती हूँ बेकिंग सोडा, पर इसमें डालती हूँ क्योंकि इसको ना बहुत ज़्यादा घोल कर फेंट नहीं सकते हैं, तो इसलिए इसमें डालना पड़ता है कि सॉफ्ट बनेगी, नहीं तो ये ना सॉलिड हो जाएगी पत्ती की वजह से। तो थोड़ा सा बहुत ही ज़रा सा डालकर उसको फिर मैंने इसको तल लिया है सरसों के तेल में। तो तेल में उतना ही लेती हूँ कि वेस्ट ना जाए, और मैं दोबारा उसको यूज़ नहीं करती हूँ, जो जला हुआ तेल होता है इसलिए मैं फिर कम लेती हूँ थोड़ा सा। और बस इसको अच्छे से कलर आने तक सेक लूँगी। पकौड़ी है ये, तो ये BATHUA की बहुत अच्छी बनती है कढ़ी, बनाकर ज़रूर देखिएगा।
तो इसका जब गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए तब इसको निकाल लीजिए। और ये तो ना वैसे भी खाने में अच्छी लगती है, केचप या चटनी के संग खा सकते हैं इसको। तो चटनी आजकल मैं नहीं पीस पा रही, मेरा जार ख़राब हो गया है, मैंने मंगवाया है ऑनलाइन, देखिए कब आता है। तो उसके बिना तो मेरा काम ही नहीं चलता, बहुत ही मिक्सर तो मेरा डेली ही चलता है, कुछ ना कुछ पीसती रहती हूँ उसमें। और बस ये मैंने जितना बनाया था सब सेक ली है यहाँ पकौड़ी, और उसी बोल में मैंने दही निकाल लिया है जिसमें पकौड़ी का घोल बनाया था। तो इस ये ग्रेवी के लिए है, मतलब करी के लिए जो कढ़ी की होती है। तो बस दही और बेसन को भी घोल लेना है। तो इसमें ध्यान रखना जो रेगुलर हम लोग कढ़ी बनाते हैं ना पकौड़े की, वो थोड़ा सा थिक होता है और ये बथुए वाली थोड़ी सी पतली होती है, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ी सी इसमें पानी ज़्यादा पड़ता है, मतलब बेसन कम पड़ता है। और बस मैंने यहाँ पर जिसमें तेल में तला था तो तेल तो ज़्यादा था, निकाल लिया था थोड़ा सा, उसी में मैंने ये तड़का लगाया है कढ़ी का डालने से पहले। तो प्याज था और इसमें लहसुन इसमें साथ में ही पड़ेगा, हरी मिर्ची और वही थोड़ा सा हल्दी जाएगी और इसमें धनिया भी डाल दिया था। वैसे धनिया ऐसा ज़रूरी नहीं है, पर मैंने डाल दिया था, सामने दिखा तो ज़रा सा चुटकी भर गरम मसाला। और ये जो आधा निकाल लिया था ना बथुआ कटा हुआ, वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। तो इसको यहाँ पका लेना है अच्छे से, तो थोड़ी देर ढककर इसको पकाना है। और साथ ही साथ देखिए यहाँ मैंने कपड़े तय कर दिए थे जो फैले हुए थे, क्योंकि आजकल ना बहुत वुलन कपड़े सारे बाहर निकले हुए हैं तो फैल जाते हैं। और ये आयरन के लिए दिए थे नौ कपड़े, तो मैं गिन लेती हूँ, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यस। तो गिन लेती हूँ, वैसे तो ऐसा कभी होता नहीं है कि कुछ गड़बड़ हुआ। और ये देखिए इतने सारे कपड़े मैंने धोए थे तो सभी फैला दिए हैं। और बस इसके साथ साथ ये मेरी यहाँ पर भी तैयारी पूरी हो गई है। गल गया था ये बथुआ, तो इसमें ये डाल दिया है जो बेसन और दही का घोल बनाया था। तो अभी तो ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा है, इसमें पानी जाएगा बहुत सारा। और फिर अभी ये पकेगी। तो कढ़ी को ना कहते हैं कि काढ़ा और कढ़ी एक ही जैसे होते हैं, मतलब कि बहुत देर पकानी होती है इसको, 20 से 25 मिनट, और तभी ये अच्छी लगती है। कढ़ना का मतलब होता है बहुत देर पकना, कढ़ी का नाम ही इसीलिए रखा गया है। तो बस इसको जब ये बॉईल होने लगे ना, चलाना इसको लगातार है जब तक ये बॉईल नहीं आ जाता, नहीं तो ये फट जाएगा। और ये टिप मैंने पहले भी बताई है कि इसमें एक कटोरी रख देते हैं तो ये उबल कर बाहर नहीं आती है। थोड़ी देर जब ये अच्छे से उबल जाती है फिर इसको निकाल सकते हैं, पर एक कटोरी डाल देने से ये कभी भी ऊपर बाहर निकल के नहीं जाएगी।
तो बस यहाँ पर ये उबलने के लिए छोड़ दी थी, ढक दिया था, लेकिन इसको पूरी तरह नहीं ढकना है नहीं तो ये उफलने लगेगी। तो जब तक ये पक रही थी तो यहाँ फ्रूट का टाइम हो गया था तो अमरूद रखा था बहुत अच्छा तो मैंने सोचा चलो इसको कट कर लेती हूँ। तो ये ना अमरूद बहुत ही मीठा निकला था, इसमें मैंने मसाला डाला था जिसमें कि लाल मिर्ची का पाउडर है, भुना जीरा है, काली मिर्ची है और चाट मसाला है, थोड़ा सा काला नमक है। तो ये सब डालकर खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है। तो बस अमरूद खाने के बाद फिर किचन में आ गई हूँ और तो कढ़ी तो बनी गई थी तो इसके संग एक सब्ज़ी भी बना रही हूँ, जो कि बहुत ही झटपट है और मैंने एक ही साथ ये काट लिया है, बिना प्याज के बना रही हूँ इसको। गोभी मटर की सब्ज़ी, इसमें अदरक मैंने डाली है, प्याज नहीं डाला था। तो बस इसमें डालकर तेल में जीरा वगैरह और ये बेसिक मसाले सारे डाल दिए, हल्दी, धनिया, मिर्ची और नमक डालकर इसको चला देना है, ढककर पका लेना है। तो ये सूखी सूखी भुजिया टाइप की बन जाती है। तो अच्छी लगती है इस तरह भी बनाकर देखिए इसमें ना कोई टमाटर है ना प्याज है, पर अच्छी लगती है। और लो फ्लेम पर ही इसको सेकनी है, तभी अच्छी, नहीं तो ये जलने लगती है। क्योंकि मैं तेल भी कम डालती हूँ तो बहुत ही लो फ्लेम रखना है। और इसको मैं दिखा रही हूँ, देखिए कहाँ तक थी और कितना पक्के कम रह गई है। तो बिल्कुल अभी ये पककर तैयार है। अब इसमें जो पकौड़ी बनाई थी वो इस डाल देनी है। तो बस अब पकौड़े डालने के बाद इसको दो से तीन मिनट ही पकाना है, बहुत ज़्यादा नहीं अब पकाना है, क्योंकि अब एक चीज़ इसमें टिप ये है कि पकौड़े डालने के बाद अगर आप बहुत ज़्यादा पकाएंगे तो जो सॉफ्ट पकौड़ी होती है ना वो भी टाइट हो जाएगी। तो उतना ही पकाना है दो चार मिनट, जिससे कि एब्जॉर्ब हो जाए उसका और सॉफ्ट हो जाए वो। बस। और ये सब्ज़ी निकाल ली थी। इसके बाद मैं आ गई हूँ यहाँ पर नहा धो के, और ठंडा था तो मैं यहाँ टोपी पहन रही हूँ, ग्रीन सूट पहना था मैंने आज यहाँ पर, तो ग्रीन ही टोपी रखी थी मेरे पास, कैप तो मैंने लगा ली है। और बस तो आधा काम तो हमारा हो गया है। इसके बाद मैं निकली थी बाहर, देखा धूप होगी तो थोड़ी देर खड़ी होंगी, लेकिन धूप धूप तो वहाँ कुछ भी नहीं था। <laughs> तो बस यहाँ पे थोड़े से ये कपड़ों को सही किया अलट पलट के कि सूख जाए, धूप तो बहुत तेज़ नहीं थी। तो आजकल ना सूखते भी नहीं है कपड़े। इसके बाद मैं फिर आ गई थी घर में अंदर, और अब हो गया है लंच का टाइम। तो यहाँ पर कढ़ी बन चुकी थी, सब्ज़ी बन चुकी थी, चावल मैंने नहीं बनाया था, चावल कल का रखा था, और जो तहरी बनाई थी ना वो भी रखा था।
तो यहाँ पर ना मैं कढ़ी में एक और तड़का ऊपर से लगा रही हूँ। वैसे तो प्याज के संग भूना था उसमें डाला है, लेकिन ऊपर से भी अच्छा लगता है जो हींग का और लहसुन का तड़का लगाऊँगी। थोड़ा सा देखने से भी अच्छी लगती है और खाने में भी अच्छी लगती है। तो यहाँ लहसुन था और लाल मिर्ची थी और ये थोड़ा कलर के लिए मिर्ची डाल रही हूँ इसमें कश्मीरी, और सरसों के तेल में ही लगाती हूँ मैं इसमें तड़का। हींग डाल दी है ऊपर से, बस अभी खोल कर इसमें लगा दूँगी। और तुरंत ही इसको ढक देना है, खुशबू ना निकले इसलिए। और बस ये तैयार थी तो अभी मैंने मिक्स कर लिया है और अब सर्व करूँगी। तो अभी तो मैं सर्विंग बोल में निकाल लेती हूँ सारी कढ़ी को। तो देखिए कितनी अच्छी लग रही, सब्ज़ी भी निकाल दी थी, चावल ये कल का था। तो बस अब ये लंच की थाली में लगाती हूँ। तो आज का ये लंच है, अब बहुत ही अच्छा TASTY था और हेल्दी भी। तो यहाँ पर मैंने जैकेट पहन ली थी, ठंड लग रही थी मुझे। तो मुझे ना एक्चुअली है क्या, ठंड भी बहुत लगती है और गर्मी भी। गर्मियों में भी मेरी हालत इतनी ख़राब होती है, बहुत ज़्यादा गर्मी सताती है और ठंड भी। तो यहाँ देखिए सैलेड भी, ये तहरी थी, चावल है और ये कढ़ी है, सैलेड काट लिया था, गोभी आलू की सब्ज़ी है और यहाँ रोटी भी सिक कर तैयार थी। तो चलिए यहाँ पर अपनी प्लेट लगा लेते हैं और खाना सबको खिला दिया है। तो अपनी भी प्लेट लगा लेती हूँ यहाँ पर साथ साथ में, मतलब और लोगों को लगा दिया था खाना, दे रही थी सबको लगा के। तो ये लास्ट वाली थोड़ा लगाती हूँ, अपने लिए पेशेंस रखना पड़ता है और सबको देने में उन लोगों को खाना दे दो, भूख लगी है करते हैं तो मैं दे देती हूँ, फिर अपनी इतना सजा के लगाती हूँ बाद में। <laughs> तो ये देखिए मैं दिखा रही हूँ, पकौड़ी ना बहुत ही अच्छी बनी थी, एकदम सॉफ्ट। और ये रेसिपी ट्राई करिएगा तो बताइएगा कैसी बनी है। और अगर अच्छा लगता है आपको व्लॉग मेरा और वीडियोस अच्छे लगते हैं, रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब तो बनता है। तो बस इस तरह ये लंच हुआ हमारा। और इसके बाद सीधे मैं मिल रही हूँ यहाँ पर रात को, रात हो गई थी। तो बस इतना ही आज इसी तरह बीता दिन और कुछ ख़ास ज़्यादा नहीं किया है। तो कल मिलती हूँ, कल के ब्लॉग में लेकर आऊँगी। तब तक के लिए take care, bye bye, thank you for watching, good night.